Jai Jagannath दोस्तों, आज का हमारा चिंतन का विषय है कि veg खाए या non-veg. तो non-veg वालों क्या कहते हैं कि non-veg खाने से प्रोटीन मिलती है और चेहरा अच्छा लगता है। ठीक है, प्रोटीन तो मिलता है, अच्छा है, लेकिन इसके साथ साथ और क्या क्या मिलता है, चलिए सुनते हैं। देखिए, जब हम दिखा है चिकन सेंटर, हम तो चिकन लाने के लिए चिकन सेंटर जाते हैं और चिकन सेंटर में जो चिकन को रखा जाता है, किस जगह रखा जाता है, कभी आपने देखा होगा कि इतने छोटी सी जगह में कितने चिकन को रखते हैं। नहीं, एक बच्चा जब हमारा घर में जब बच्चा जैसे फ्री घूमता है, फ्रीली घूमता है, इधर उधर जाता है, अपने मन अपने मन मन के अनुसार वो इधर उधर भागता है, दौड़ता है, दूसरों के साथ मिलता है, प्रकृति का अनुभव करता है, तो जितना खुश वो रहता है, आनंद रहता है। और चिंतन कीजिए, और जहाँ रखा होता है ये चिकन को, वो किस परिवेश में रहता है, वो जाम होकर रहता है, फ्रीली घूम सकता है, परिवेश अपने प्रकृति को अनुभव कर सकते हैं, आनंद से जी सकते हैं। नहीं, कभी आपको एक छोटे से कमरे में रख दिया जाए और वो आपके साथ और दस बीस आदमी को रख दिया जाए, आप कितने दिन तक रह सकते हैं? ठीक है, मान लीजिए एक मान एक माह महीना रह भी लिया, तो आपका मनस्थिति क्या होगा? आप शांत रह सकते हैं या क्रोधी बनेंगे? शांत रहेंगे या क्रोधी बनेंगे? आपका स्वभाव कैसा हो जाएगा? चिड़चिड़ा हो जाएगा, मारने का पीटने का मन करेगा। अगर बात मुंह से निकली तो हो जाना चाहिए, नहीं तो क्रोध आ जाएगा। तो वह भाव भी रहता है इन जीवों के अंदर भी। ये तो एक ही कारण है, और कौन-कौन गुण रहते हैं, चलिए आलोचना करते हैं। जब किसी पक्षी को निकाला जाता है मारने के लिए, तो और लोग और जो दूसरे पक्षी रहते हैं वो देखते हैं कि वो कैसा, वो आदमी जो मारता है वो कैसा मारता है। आपने देखा होगा चिकन सेंटर में क्या करते हैं, पक्षियों को गला काट देते हैं और वो मरा भी नहीं होता, उसको गर्म पानी के अंदर डाल देते हैं। आपने दिखा होगा जरूर, और दिखा होगा लेकिन अनुभव के नहीं किया होगा, दिख देख कर अनदेखा किया होगा, क्योंकि आपको चिकन चाहिए, ये नहीं चाहिए कि वो कैसा तैयार कर रहा है। जान नहीं गया है, लेकिन उनको हम क्या करते हैं, गर्म पानी में डाल देते हैं। और सोचो वो जीव है या निर्जीव है, उसके अंदर प्राण है, और हम उसको क्या करते हैं, गर्म पानी में डाल देते हैं। तो उनका मनस्थिति उस समय क्या होगा, तुम्हारे ऊपर वो आशीर्वाद डालता होगा या अभिशाप डालता होगा? खुश होगा तुम्हारे ऊपर कि बंदा तू जो कर रहा है सही कर रहा है, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, क्या ये सोचता होगा? तो उनके मन में, उसके मन में क्रोध आता होगा और मर जाने का जो डर पैदा होगा, तो उसके शरीर में एक क्या पॉइजन, विष क्रिएट होता है, सृष्टि होता है। और जो हम खाएंगे उसको तो हमारे अंदर भी वो पॉइजन जाएगा, वो विष जाएगा। और क्या जाएगा? भय, शोक, क्रोध, चिंता, है कि नहीं होगी? जब मरता होगा, मरता हुआ दिखते दिखते हैं वो जो अदर पक्षी रहते हैं, जब उनकी बारी आती है, जो मारने वाला वो और किसी को पकड़ कर ले जाता है, तो वो दिखा होगा उसके पहले कि कैसे मारते हैं। और जब वो उनकी बारी, उसकी बारी आती है तो वो भय से भी कांपता रहता है। मरने से पहले ही वो सोचता है कि कैसे मैं अभी मर जाऊं, वो गर्म पानी में न पड़ूं। और गर्म पानी के बाद हम क्या करते हैं, उसको छिलकाने के लिए वो जो गैस में उसको दिखा देता है, नहीं होता कि नहीं होता है? हम्म, गर्म पानी में डाल दिया और उसका पक्षी नरम हो गया, और उसे छिलाने के लिए अग्नि में उसको गैस में क्या करते हैं, फ्राई कर देते हैं। साला वो मरता होगा कि नहीं मरता होगा उसको भी नहीं देखते हम। हमें कस्टमर को मांस देना है और कस्टमर को जल्दी है लेने के लिए। तो इतने सारे जो हम कुकर्म कर रहे हैं इसका फल कौन भोगेगा? हम भोगेंगे ना। तो हम जो खाएंगे, एक तो हमारे अंदर पॉइजन गया, विष गया, इसके कारण हम ज़्यादा से ज़्यादा वर्तमान जो रोग हो रहे हैं उसका शिकार होंगे। वेजिटेबल और निरामिषाशी के आ, और अगर हम तुलना करें निरामिषाशी के साथ, तो उससे कई ज़्यादा गुण रोग हमें आएगा। आएगा कि नहीं आएगा? आप क्या सोचते हैं? आएगा, आएगा।
और हम अशांत रहेंगे, हम ईर्ष्यालु रहेंगे, हम हिंसावादी बन जाएंगे। और हिंसा से जो हम जो काम कर रहे हैं, जो हिंसा से हो रहा है, हम किसी के ऊपर अपने हिंसा प्रकट किया तो वो छोड़ देगा क्या हमें? वो भी प्रतिहिंसा करेगा। तो ये हिंसा प्रतिहिंसा ऐसे चलता रहेगा, जुगों जुगों तक चलता रहेगा, ख़त्म नहीं होगा। हमने किसी के भाई को मार दिया तो उन्होंने हमारे और किसी को मार दिया, ये मार दिया, ऐसा चलता रहेगा और सारा पृथ्वी अशांत बना रहेगा और दुनिया में सुख शांति का कोई चीज़ नहीं रहेगा। तो सोचिए हमें क्या खाना है, veg खाना है या non-veg खाना है, सोच कर देखिए। अगर हम शांत रहना चाहते हैं, हम समाज के बिना रह नहीं सकते। रह सकते हैं क्या कोई अकेला बिना समाज के? अगर समाज हिंसावादी हो, समाज में ज़्यादातर लोग हिंसा के रास्ते पर चलने लगे और क्रोध के रास्ते पर चलने लगे, ईर्ष्या के रास्ते पर चलने लगे, कोई किसी का सुख नहीं देख सकता, कोई किसी का उन्नति नहीं देख सकता, कोई किसी को सम्मान नहीं कर सकता, तो इस माहौल में हम जिए तो क्या जिए, कैसे जिए?